शहाबुद्दीन के गढ़ सिवान में एक बार फिर से खेला होने वाला है। एमएलसी चुनाव को लेकर लगातार चर्चाएं हैं। ऐसे में शहाबुद्दीन के करीबी भी एमएलसी चुनाव में ताल ठोकेंगे, लेकिन वो पार्टी होगी भाजपा। और भाजपा से जब उन्होंने ताल ठोकने का दावा किया है तो भाजपा के पूर्व एमपी ने अब भाजपा का विरोध कर दिया है। यानी शहाबुद्दीन के करीबी अब भाजपा से एमएलसी का चुनाव लड़ेंगे तो भाजपा के एमपी यानी पूर्व में जो एमपी रहे हैं उन्होंने विरोध शुरू कर दिया है। आपको बता दें, मनोज सिंह शहाबुद्दीन के पुराने समय में काफी करीब बताए जाते हैं और वो चुनाव लड़ रहे हैं। सिवान में एमएलसी के चुनाव को लेकर खासा चर्चा है। टूनाजी पांडे को लेकर भी चर्चाएं थी, लेकिन अब राजद ने वहां से अलग प्रत्याशी उतार दी है। टूनाजी पांडे को लेकर चर्चा थी कि राजद की तरफ से एमएलसी उन्हें बनाया जाएगा, लेकिन जो खबर निकलकर सामने आ रही है उसमें मनोज सिंह जो पूर्व में एमएलसी रहे हैं उनकी दावेदारी भाजपा की तरफ से मजबूत बताई जा रही है। वहीं ओम प्रकाश यादव पूर्व एमपी हैं, उन्होंने विरोध कर दिया है और कहा है कि सिवान में हत्यारे को हम टिकट नहीं देने देंगे, भाजपा इस प्रकार की गलती नहीं कर सकती है। उनका दावा है कि शहाबुद्दीन जब थे तो उनके साथ ए के सैंतालीस लेकर ये चला करते थे और उनके खास आदमी थे। उन्होंने कहा है कि हम भाजपा आलाकमान से इस बात का जिक्र करेंगे कि उनको टिकट न दिया जाए। साथ ही साथ उन्होंने भाजपा का विरोध करना शुरू कर दिया है। ओम प्रकाश यादव ने कहा है कि जसौली के हरि हरिशंकर सिंह हत्याकांड में मनोज सिंह बहुत जल्द सजा होने वाली है। इसको लेकर अब वो अपने पत्नी को चुनाव लड़वाना चाहते हैं। साथ ही साथ उन्होंने कहा हम इसका विरोध करेंगे, भाजपा अपराधियों की पार्टी नहीं है। आपको बता दें, मनोज सिंह तीन बार एमएलसी का चुनाव लड़ चुके हैं, लेकिन अभी वो फिलहाल चिराग पासवान की पार्टी लोजपा में है। वो राजद के समय में पूर्व शहाबुद्दीन, पूर्व सांसद शहाबुद्दीन के दाहिने हाथ माने जाते थे। राजद के शासनकाल में ही मनोज सिंह के भाई मृत्युंजय सिंह की हत्या हुई थी। इसके बाद मनोज सिंह ने शहाबुद्दीन का विरोध करना शुरू कर दिया था। मनोज सिंह कई बार दल बदल कर चुके हैं। साल 2014 में लोकसभा चुनाव जदयू के टिकट पर लड़े थे। साल 15 में Bihar विधानसभा का चुनाव बीजेपी के टिकट पर, जबकि 20 में लोजपा के टिकट पर उन्होंने चुनाव लड़ा है। साथ ही सिवान में चुनाव को लेकर एक और गुट है, रईस खान का गुट। सिवान में खान ब्रदर्स रईस खान लगातार चर्चा में है। जदयू के कद्दावर विधायक और पिछले दिन पियक्कड़ सम्मेलन कराने की बात कहने वाले श्याम बहादुर सिंह बड़हरिया से विधायक हैं, नीतीश कुमार के काफी करीबी माने जाते हैं। उनका दावा है कि जदयू से इनको सिवान से टिकट मिलेगा। हालांकि निर्दलीय तौर पे वो दावा कर रहे हैं।
मनोज सिंह की माने तो उन्होंने भी भाजपा की तरफ से बातें कही हैं, भाजपा के तरफ से दिलचस्पी दिखाई है। वहीं राजद ने यहां से विनोद जायसवाल को टिकट दे दिया है। यानी सिवान में मुकाबला त्रिकोणीय होने वाला है। एक तरफ जहां भाजपा से मनोज सिंह की दावेदारी बताई जा रही है, वहीं रईस खान ब्रदर्स जो जदयू से दावेदारी ठोक सकते हैं, हालांकि निर्दलीय दावेदारी कर रहे हैं। वहीं अगर बात करें तो सिवान में शहाबुद्दीन की तूती बोलती थी और शहाबुद्दीन के खासम खास मनोज सिंह भी भाजपा से दावा ठोकेंगे। ऐसे में अब भाजपा के पूर्व एमपी ने यह दावा किया है कि सिवान में उनको टिकट किसी भी हाल में नहीं देने दिया जाएगा। तो देखने वाली बात हुई किस प्रकार से यह एमएलसी चुनाव को लेकर चर्चाएं हैं। उसी बीच अब फिर से एक बार शहाबुद्दीन को लेकर सिवान में मामला गरमा रहा है। फिलहाल इस खबर में इतना ही।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।